सभी को नमस्कार। आज हम बात करेंगे Indian history TET series 10 प्रश्नोत्तरी, भारत का राष्ट्रीय आंदोलन गांधी युग 1919 से उन्नीस तक टॉप 50 क्वेश्चन उत्तरों के स्पष्टीकरण के साथ। हो जाइए तैयार। जय माता दी। एक बार साथियों इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है आज वाली प्रश्नोत्तरी। आपके सामने क्वेश्चन नंबर एक, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ? ए दो अक्टूबर अठारह सौ उनचास को, बी दो अक्टूबर अठारह सौ उनसठ को, सी दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को, डी दो अक्टूबर अठारह सौ उन्यासी को। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना मेरे प्यारे विद्यार्थियों और दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहले मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। आज वाली प्रश्नोत्तरी आपकी अति महत्वपूर्ण है, तो मैं माता रानी से यही दुआ करता हूं कि आज वाली प्रश्नोत्तरी में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों के आंसर आप दे सको। बताओ इसका आंसर क्या होगा। पाँच सेकंड का समय है साथियों आपके पास। इसका आंसर होगा सी दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को काठियावाड़ रियासत के पोरबंदर नामक स्थान पर गुजरात में हुआ था। इसे नोट कर लेना, बहुत ही महत्वपूर्ण है। उत्तरों के स्पष्टीकरण को तो जरूर तैयार करना साथियों। क्वेश्चन नंबर दो, गांधी जी का असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पूर्ण बहुमत से 1920 में स्वीकृत हुआ। ए कोलकाता कांग्रेस अधिवेशन में, बी नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में, सी खिलाफत समिति में, डी कांग्रेस कार्यकारिणी में। बताओ साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आज वाले टॉप 50 क्वेश्चन है जो बार बार कंपटीशनों में पूछे जाते हैं, क्योंकि भारत का राष्ट्रीय आंदोलन ये मानो सभी कंपटीशनों के सिलेबस में होता है। गांधी युग तो जरूर तैयार होना चाहिए हमारा। साथियों इसका आंसर होगा बी नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में। दिसंबर 1920 नागपुर में हुए कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन जिसके अध्यक्ष विजय राघवाचार्य थे। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है ये। क्वेश्चन नंबर तीन, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के किस आंदोलन के दौरान गांधी जी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुए? ए असहयोग आंदोलन, बी सविनय अवज्ञा आंदोलन, सी चंपारण सत्याग्रह आंदोलन, डी भारत छोड़ो आंदोलन। हाँ साथियों, क्वेश्चन को दोबारा पढ़ो, अच्छी प्रकार से क्वेश्चन को पढ़ करके उसके बाद में ही आंसर दो। क्वेश्चन को समझो कि उसकी भाषा क्या है, वो क्या पूछना चाहता है, उसके अकॉर्डिंग ही उत्तर बताओ साथियों। करो अपना मूल्यांकन, कैसे हैं आज वाले प्रश्न जरूर बताना साथियों। इसका आंसर होगा बी सविनय अवज्ञा आंदोलन। 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था, जिसे दिल्ली समझौता भी कहा जाता है। इस बात को नोट कर लेना।
क्वेश्चन नंबर चार, असहयोग आंदोलन के विषय में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? ए, यह एक जन आंदोलन था। बी, इस आंदोलन के बाद गांधी जी कांग्रेस के शीर्ष नेता बन गए। सी, इस आंदोलन को वापस ले लिए जाने के कारण कांग्रेस का विभाजन हो गया। डी, चौरा चौरी की हिंसक घटना के बाद ये आंदोलन रोक दिया गया। बताओ साथियों, असहयोग आंदोलन के विषय में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? जो कि 2015 फर्स्ट ग्रेड के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है, अति महत्वपूर्ण है क्योंकि कई बार इस तरीके के क्वेश्चन भी कंपटीशन में पूछ लिए जाते हैं, तो हमें हर प्रकार से तैयार रहना है साथियों और प्यारे विद्यार्थियों। इसका आंसर होगा सी, इस आंदोलन को वापस ले लिए जाने के कारण कांग्रेस का विभाजन हो गया। नहीं, ये कथन गलत है क्योंकि कांग्रेस का विभाजन तो 1907 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में गांधी जी ने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? ए, प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में, सी, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में, सी, तृतीय गोलमेज सम्मेलन 1932 में, डी, तीनों गोलमेज सम्मेलनों में 1930, 1931, 1932 में। बताओ साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार ये कंपटीशनों में पूछा जाता है, एक प्रकार से सदाबहार क्वेश्चन कहा जा सकता है। इसका आंसर तो आपको आना चाहिए। बताओ साथियों, क्या होगा इसका आंसर? साथियों इसका आंसर होगा बी, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में। केवल द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गए गांधी जी, जबकि भीमराव अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेते हैं। इस बात को नोट कर लेना, गांधी जी कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में गए थे। क्वेश्चन नंबर छह, गांधी जी से संबंधित असत्य कथन है। ए, गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर पोरबंदर में हुआ। बी, इनकी माता और पिता का नाम पुतलीबाई और करमचंद था। सी, इनके पांचवें पुत्र का नाम अर्जुन लाल सेठी था। डी, इनकी पत्नी का नाम कस्तूरबा, जिन्हें बा के नाम से जाना जाता है। बताओ साथियों, गांधी जी से संबंधित असत्य कथन है, क्योंकि गांधी युग 1919 से उन्नीस का भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़े हुए प्रश्न देख रहे हैं हम, ये प्रश्नोत्तरी। बताओ साथियों, इसका आंसर क्या होगा? साथियों इसका आंसर होगा सी, इसके पांचवें पुत्र का नाम अर्जुनलाल सेठी था। ना जी ना, जमनालाल बजाज को इनका पांचवा पुत्र कहा जाता है या माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सात, गांधी जी के निम्न आंदोलनों का सही क्रम है। ए, असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। बी, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। सी, असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन। डी, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन। सही क्रम बताइए साथियों। ये गांधी जी के बहुत ही महत्वपूर्ण आंदोलन है जो हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं और इन्हीं के प्रयासों से ये मानो हमें आज़ादी मिली थी। साथियों बताओ इनका सही क्रम कौन सा है?
साथियों इसका सही आंसर होगा डी खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन 1919, 1920, 1930, 1942। ये घटनाएं या ये मानो ये आंदोलन हुए थे, इन्हें नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आठ, महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी? ए गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ने, बी सुभाष चंद्र बोस ने, सी बारदोली की महिलाओं ने, डी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। बताओ साथियों, सदाबहार क्वेश्चन है। देखो कई मेरे साथी प्यारे विद्यार्थी हंस रहे हैं कि ये क्वेश्चन तो सर हमें आता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। बताओ इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ने। और गांधी जी ने रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि थी, इसे भी नोट कर लेना, एक दूसरे की विपरीत उपाधियां। क्वेश्चन नंबर नौ, बारदोली सत्याग्रह किए जाने का कारण था? ए अकाल राहत कार्यों का अभाव, बी अकाल के बावजूद लगान वसूली का जारी रहना, सी किसानों की भूमि का सरकार द्वारा अधिग्रहण, किसानों की भूमि है यहाँ पे ध्यान देना, भूमि का सरकार द्वारा अधिग्रहण, डी बढ़ी हुई लगान दरों का विरोध। बताओ साथियों बारदोली सत्याग्रह किए जाने का कारण था, कौन सा कारण था इनमें से? ऐसे क्वेश्चन आएंगे, कंफ्यूज मत हो। कहने का मतलब जो भी आंदोलन, जो भी सत्याग्रह आंदोलन, उनकी पूरी कहानी हमें पता होनी चाहिए, तभी हम आंसर बता सकेंगे। इसका आंसर होगा डी बढ़ी हुई लगान दरों का विरोध। बारदोली सत्याग्रह 1928 सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इसका नेतृत्व किया था, इस बात को नोट करना। क्वेश्चन नंबर दस, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य सन 1932 ईस्वी में हस्ताक्षरित पूना समझौते का प्रावधान था। ए भारत के लिए डोमिनियन स्थिति प्रदान बनाए जाने का, बी मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र का, सी हरिजनों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र का, डी हरिजनों के लिए आरक्षण आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र का। बताओ साथियों, जो 1932 में भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के बीच में पूना समझौता हुआ था, उसका प्रावधान क्या था, किसको लेकर के हुआ था? बताओ साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर आपने पढ़ा हो तो 1932 पूना पैक्ट कह दो या पूना समझौता, एक ही बात है। बताओ इसका आंसर क्या होगा। कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन? कुछ कंफ्यूज हो रहे हो आज, है ना, क्योंकि आज वाले क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। साथियों इसका आंसर होगा डी हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र। ये समझौता 26 सितंबर 1932 को हुआ था गांधी जी और अंबेडकर के बीच, इस बात को नोट करना है। क्वेश्चन नंबर 11, निम्न में से एक असत्य है गांधी जी द्वारा स्थापित की गई। ए नटाल कांग्रेस अठारह सौ तिरानवे में, बी फिनिक्स फार्म 1904 में, सी टॉलस्टॉय फार्म 1910 में, डी साबरमती आश्रम 1915 में। बताओ साथियों, एक असत्य तीन इनमें सही है। ये गांधी जी द्वारा स्थापित किए गए फोरम कह दो एक प्रकार से, या संगठन कह दो एक प्रकार से, आश्रम कह दो। बताओ इसका आंसर क्या होगा साथियों। कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन? ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ जी, बताओ इसका आंसर। इसका आंसर होगा ए नटाल कांग्रेस अठारह सौ तिरानवे में नहीं, अठारह सौ चौरानवे में स्थापित की थी। नोट करना इस बात को, अति महत्वपूर्ण है साथियों। क्वेश्चन नंबर बारह, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा की, बताओ कब की थी? ए बारह मार्च 1930 को, बी सात अप्रैल 1930 को, सी 9 मार्च 1931 को, डी 12 मार्च 1931 को। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन, है ना बढ़िया क्वेश्चन आज वाली प्रश्नोत्तरी। तो एक बार इसे शेयर और लाइक जरूर कर देना मेरे प्यारे विद्यार्थियों और प्यारे दोस्तों। बताओ इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा ए 12 मार्च 1930 को। दांडी मार्च या यात्रा इसी दिन शुरू की गई थी जिस दिन सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा की थी। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किसकी असफलता के बाद भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया? A cabinet mission, B Simon commission, C Wavell plan, D Cripps mission. बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किसकी असफलता के बाद भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया? किसकी असफलता के बाद? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है साथियों, ये एक बार आईएएस के एग्जाम में आया हुआ भी है ये क्वेश्चन। बताओ इसका आंसर क्या है। अगर आपने भारत का राष्ट्रीय आंदोलन पढ़ा है तो 1919 से उन्नीस सौ सैंतालीस उसके अंदर है ये क्वेश्चन। साथियों इसका आंसर होगा डी क्रिप्स मिशन। ये 22 मार्च 1942 को भारत आया और ये एक सदस्य था। गांधी जी ने इसके प्रस्ताव को पोस्ट डेटेड चेक कहा था, आगे की तिथि का चेक कहा था। गौर करना इस बात पे। क्वेश्चन नंबर चौदह, राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई? ए 1921 में, बी 1922 में, सी 1923 में, डी 1925 में। बताओ स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साथियों, गौर करो, सोच क्या रहे हो, सही आंसर बताओ इसका। साथियों इसका आंसर होगा सी 1923 में। मार्च 1923 को इलाहाबाद में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी, या स्वराज दल भी कह सकते हो इसको।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे A Pandit Jawaharlal Nehru, B P Sitaramayya, C J B Kripalani, D Maulana Abul Kalam Azad. बताओ साथियों, जब भारत आजाद हुआ, स्वतंत्रता मिली थी भारत को, उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? बहुत ही सदाबहार क्वेश्चन है, बहुत बार ये पूछा जाता है। बता दो इसका आंसर तो क्या होगा साथियों, अगर आपने अच्छी तैयारी की है तो। साथियों इसका आंसर होगा सी जेपी कृपलानी थे भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष। इसे नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर सोलह, महात्मा गांधी के समाधि स्थल का नाम है। ये देखो, ये तो कर दोगे ना, एकदम इजी क्वेश्चन है। देखो मेरे प्यारे विद्यार्थी कुछ तो हंस रही हैं कि ये क्वेश्चन तो सर हमें आता है। महात्मा गांधी के समाधि स्थल का नाम है A Kisan Ghat, B Vijay Ghat, C Rajghat, D Mahatma Ghat. बताओ साथियों, इसका आंसर होगा सी राजघाट। ये दिल्ली में है, जिसके ऊपर दो शब्द लिखे हैं, हे राम। याद रखना महात्मा गांधी की समाधि स्थल का नाम है राजघाट। क्वेश्चन नंबर सत्रह, गांधी से हुए पुनः समझौते पैक्ट पर निम्न में से किसने हस्ताक्षर किए थे? ए वल्लभ भाई पटेल ने, बी अब्दुल गफ्फार खान ने, सी मानवेंद्र नाथ रॉय ने, डी बी आर अंबेडकर ने। बताओ गांधी जी से हुए पुनः समझौता पैक्ट जो था पर निम्न में से किसने हस्ताक्षर किए थे? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है साथियों, गौर करो, बताओ इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा डी बी आर अंबेडकर ने। छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को गांधी जी और अंबेडकर के बीच पुनः समझौता या पुनः पैक्ट हुआ था, नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, महात्मा गांधी ने कांग्रेस के कितने अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? ए एक की, बी दो की, सी तीन की, डी एक की भी नहीं। बताओ साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो बार बार कंपटीशनों में आता रहता है। महात्मा गांधी ने कांग्रेस के कितने अधिवेशनों की अध्यक्षता की थी? बता दो साथियों, इसका आंसर क्या होगा। कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन, एक बार शेयर कर दो। इसका आंसर होगा ए एक की। 1924 में बेलगांव कर्नाटक में एकमात्र पहली और अंतिम बार, नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 19, महात्मा गांधी जी के आध्यात्मिक गुरु का नाम था? A Gopal Krishna Gokhale, B Swami Vivekananda, C Tolstoy, D Swami Dayanand Saraswati. बताओ साथियों, महात्मा गांधी जी के आध्यात्मिक गुरु का क्या नाम था? बता दो, बता दो इसका आंसर।
इसका आंसर होगा सी टॉलस्टॉय। जबकि गांधी जी के राजनीति गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। देखो कईयों ने एक यह गलत है ये। क्वेश्चन नंबर 20, गांधी इरविन समझौता कब हुआ, जिसे दिल्ली समझौता भी कहा जाता है? ए 5 मार्च 1931 को, बी 5 अप्रैल 1930 को, सी 12 मार्च 1930 को, डी 6 अप्रैल 1930 को। बताओ गांधी इरविन समझौता कब हुआ था साथियों? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा ए 5 मार्च 1931 को। इसे दिल्ली समझौता भी कहा जाता है। इसके तहत गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने लंदन जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के समय एक वर्ष के भीतर स्वराज्य दिलाने की बात कही थी? ए चंपारण सत्याग्रह, बी भारत छोड़ो आंदोलन, सी असहयोग आंदोलन, डी सविनय अवज्ञा आंदोलन। बताओ साथियों, कईयों ने तो ये क्वेश्चन पहली बार देखा होगा। बताओ इसका आंसर क्या होगा। देखो कुछ तो हंस रही हैं, कुछ कंफ्यूज हो रही हैं। इसका आंसर है सी असहयोग आंदोलन। ये 1 अगस्त 1920 को शुरू हुआ। इसी दिन बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हो गई थी। नोट करना इस बात को। क्वेश्चन नंबर 22, महात्मा गांधी की माता का नाम था। बताओ माता का नाम क्या था? A Putlibai, B Kamlabai, C Kasturba Bai, D Parvati Bai. बताओ महात्मा गांधी की माँ का क्या नाम था साथियों? ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है, कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं दो में, माता और पत्नी को लेकर के। इसका सही आंसर होगा ए पुतलीबाई। पिता का नाम करमचंद गांधी, पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी और पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी। माँ का नाम मत कर देना कस्तूरबा, माँ पुतलीबाई है। क्वेश्चन नंबर 23, 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा की घटना हुई थी। ए गोरखपुर जिले में, बी झांसी जिले में, सी आगरा जिले में, डी इलाहाबाद जिले में। बताओ कहाँ पे हुई थी ये घटना? 5 फरवरी 1922 को जो चौरी चौरा की घटना हुई थी। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा एक गोरखपुर जिले में। यहां पर हिंसात्मक कार्रवाई करते हुए एक थानेदार व 21 सिपाहियों को जिंदा जला दिया था। क्वेश्चन नंबर 24, महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला आंदोलन किस स्थान से किया? पहला सत्याग्रह आंदोलन किस स्थान से शुरू किया था? ए खेड़ा से, बी अहमदाबाद से, सी साबरमती आश्रम से, डी चंपारण से। बताओ सदाबहार क्वेश्चन है, बहुत बार कंपटीशन में आ चुका है। आज वाले क्वेश्चन एक से बढ़कर के एक है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की प्रश्नोत्तरी देख रहे हो साथियों आप। इसका आंसर होगा डी चंपारण से। 1917 में चंपारण से, जो कि ये बिहार में था। चंपारण कहाँ पे? बिहार में था। वही भारत में पहला सत्याग्रह आंदोलन था गांधी जी का।
क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से गांधी जी का समाचार पत्र नहीं है। A Young India, B Navjivan, C Hind Swaraj, D Harijan. बताओ निम्न में से गांधी जी का समाचार पत्र नहीं है। प्यारे विद्यार्थियों, इस नहीं शब्द को जरूर पढ़ा करो। कई बार हम कंपटीशन एग्जाम हॉल में ये नहीं शब्द नहीं पढ़ते हैं, जिसके कारण हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है। गौर करो इस बात पे। इसका आंसर होगा सी हिंद स्वराज। ये गांधी जी की प्रसिद्ध पुस्तक है जो 1909 में लिखी गई थी। गौर करना साथियों, और तीनों उनके समाचार पत्र है, इन्हें तैयार कर लेना। क्वेश्चन नंबर 26, किस आंदोलन के दौरान गांधी जी ने सत्याग्रह सभा का गठन किया? ए चंपारण सत्याग्रह, बी रोलट सत्याग्रह, सी व्यक्तिगत सत्याग्रह, डी खेड़ा सत्याग्रह। बताओ, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साथियों। बताओ आज वाले क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं, है ना बढ़िया, रोचक और मजेदार। एक बार इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। इसका आंसर होगा बी रोलट सत्याग्रह। गांधी जी ने इसके विरोध के लिए सत्याग्रह सभा की स्थापना की थी, रोलट एक्ट 1919। क्वेश्चन नंबर 27, ऐसे आंदोलन को समाप्त करने का निर्णय लिया गया था। ए 5 फरवरी 1922 को दिल्ली में हुई कांग्रेस की बैठक में, बी 12 फरवरी 1922 को बारदोली में हुई कांग्रेस की बैठक में, सी 10 फरवरी 1922 को मुंबई में हुई कांग्रेस की बैठक में, डी 28 फरवरी 1922 को कोलकाता में हुई कांग्रेस की बैठक में। बताओ साथियों, इसका आंसर क्या होगा? असहयोग आंदोलन को समाप्त करने का निर्णय लिया गया था, कहां पे लिया गया और कब लिया गया था? बताओ साथियों, इन ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? साथियों इसका सही ऑप्शन होगा बी 12 फरवरी 1922 को बारदोली में हुई कांग्रेस की बैठक में गांधी जी की इस निर्णय की आलोचना भी हुई थी। याद रखना, बारदोली 12 फरवरी 1922 को। क्वेश्चन नंबर 28, दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से क्या प्रारंभ हुआ? बताओ कौन सा प्रारंभ, दांडी मार्च कह दो या दांडी यात्रा। ए होम रूल आंदोलन, बी असहयोग आंदोलन, सी सविनय अवज्ञा आंदोलन, डी भारत छोड़ो आंदोलन। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? कैसी लग रही है अपनी प्रश्नोत्तरी, जो कि एक तरफ हम सोमवार को बात करते हैं भारतीय राजव्यवस्था की प्रश्नोत्तरी और बुधवार को हम बात करते हैं भारतीय इतिहास की। बता देता हूं साथियों, अगले बुधवार से हम शुरू करने जा रहे हैं राजस्थान का इतिहास। भारतीय इतिहास की 10 सीरीज टेट सीरीज हमने देख ली, अब राजस्थान का इतिहास देखेंगे। इसका आंसर होगा सी सविनय अवज्ञा आंदोलन। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने दांडी मार्च ऐतिहासिक नमक सत्याग्रह की शुरुआत की थी।
क्वेश्चन नंबर उनतीस, महात्मा गांधी दक्षिणी अफ्रीका से भारत कब आए थे? ए 9 जनवरी 1913 को, बी 9 जनवरी 1914 को, सी 9 जनवरी 1915 को, डी 9 जनवरी 1916 को। देखो कई साथी तो कंफ्यूज हो गए, 9 जनवरी तो याद है लेकिन आगे वाली सन याद नहीं है, है ना साथियों? बताओ इसका आंसर क्या होगा। आज वाली प्रश्नोत्तरी बहुत ही रोचक, महत्वपूर्ण और मजेदार है ना। इसका आंसर होगा सी 9 जनवरी 1915 को। गांधी जी अपोलो मुंबई बंदरगाह पर 9 जनवरी 1915 को दक्षिणी अफ्रीका से भारत आए थे, इसीलिए प्रतिवर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 30, 1915 में गुजरात में किसकी आर्थिक सहायता से गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना की? A Ramchandra Shukla, B Ambalal Sarabhai, C Anasuya Ben, D Indulal Yagnik. बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। राजस्थान का इतिहास शुरू करने जा रहे हैं, खुश होना, बहुत बढ़िया मूल्यांकन हो रहा है ना आपका। इसका आंसर होगा बी अंबालाल साराभाई। गांधी जी ने 1915 में गुजरात में अंबालाल साराभाई की आर्थिक सहायता से साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर 31, महात्मा गांधी ने दांडी मार्च प्रारंभ की। ए पूर्ण स्वराज करने के लिए, बी समाचार पत्रों की स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए, सी नमक कानून तोड़ने के लिए, डी गृह स्वराज के लिए। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। कई साथी आज खुश हो गए कि सर राजस्थान का इतिहास शुरू करने जा रहे हैं और पहला ही टॉपिक होगा राजस्थान का एकीकरण। बहुत ही महत्वपूर्ण, हर कंपटीशन में जहां राजस्थान का जीके जरूर मिलेगा। इसका आंसर होगा सी नमक कानून तोड़ने के लिए। 12 मार्च 1930 नमक कानून तोड़ा, अपने हाथों से नमक बनाया और पहली बार कानून को अपने हाथों में लिया था। क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित में से कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी? ए कोलकाता अधिवेशन की, बी हरिपुरा अधिवेशन की, सी अहमदाबाद अधिवेशन की, डी सूरत अधिवेशन की। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा। भारतीय राजव्यवस्था की जैसी टेस्ट सीरीज 15 पूरी होने के बाद हम देखेंगे भूगोल, ज्योग्राफी। गौर करो साथियों, इसका आंसर होगा बी हरिपुरा अधिवेशन की। 1938 में हरिपुरा कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन, फिर कांग्रेस के त्रिपुरी संकट उन्नीस सौ उनचालीस समय भी सुभाष चंद्र बोस ही थे। क्वेश्चन नंबर 33, कांग्रेस ने प्रथम बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली स्वीकार की, वह वर्ष था? ए 1909, बी 1916, सी 1931, डी 1932। बताओ इसका आंसर क्या होगा। देखो साथी कंफ्यूज हो रहे हैं, सभी ने ए लिखा है ना जी ना साथियों, सही मूल्यांकन करो जो कि आपने अगर तैयार किया है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। इसका आंसर होगा बी 1916, जबकि व्यवस्था 1909 मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम में की गई थी। देखो कईयों का गलत हो गया, सोच रही हैं।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्नलिखित में से किस वायसराय के कार्यकाल में I N A मुकदमा चलाया गया था? A Lord Mountbatten, B Lord Wavell, C Lord Linlithgow, D Lord Wellington. बताओ साथियों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी, I N A मुकदमा चलाया गया था। प्यारे विद्यार्थियों, इसका सही आंसर होगा बी लॉर्ड वेवेल थे उस समय भारत के गवर्नर जनरल। ये बात है 1945 की, अति महत्वपूर्ण है, इसे नोट कर लेना साथियों। क्वेश्चन नंबर 35, स्वराज्य प्राप्ति का लक्ष्य कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में तय हुआ था? ए नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में, बी कोलकाता कांग्रेस अधिवेशन में, सी लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में, डी अहमदाबाद कांग्रेस अधिवेशन में। बताओ साथियों इसका आंसर क्या होगा? है ना आज वाले क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका आंसर होगा ए नागपुर कांग्रेस अधिवेशन में स्वराज्य प्राप्ति का लक्ष्य कांग्रेस ने पहली बार तय किया था। इस बात को नोट कर लेना अति महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर 36, महात्मा गांधी जी के सर्वोदय संबंधी विचार पर किसका प्रभाव पड़ा? A David Thoreau, B John Ruskin, C Romain Rolland, D Tolstoy. बताओ साथियों, ये क्वेश्चन भी आपने शायद कभी नहीं पढ़ा होगा, आज बताओ इसका आंसर क्या होगा साथियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, करो अपना मूल्यांकन। इसका आंसर होगा बी जॉन रस्किन। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक अनटू the last से गांधी जी अत्यधिक प्रभावित थे, इस बात को नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, निम्न कथनों में सत्य कथन बताइए। ए गांधी जी कहते हैं कि जिस प्रकार वृक्ष और बीज का संबंध है उसी प्रकार साध्य साधन और साध्य में है। दो नंबर है, अठारह सौ चौरानवे महात्मा गांधी ने नटाल इंडियन कांग्रेस राजनीतिक दल की स्थापना की। तीन नंबर, महात्मा गांधी की आत्मकथा का नाम माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ है। चार नंबर है, गांधी जी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। अब ऑप्शन में साथियों ये चार ऊपर कथन दे रखे हैं। ए में एक दो तीन चार, क्या चारों ही सही है? बी में दो तीन चार, सी में एक दो तीन, डी में एक तीन चार। बताओ साथियों सही प्रकार से क्वेश्चन को पढ़ो। मेरा एक ही उद्देश्य ज्यादा से ज्यादा मैटर आप तक पहुंचाना, मेरा एक ही उद्देश्य था कि सफलता, इसके लिए मैं ज्यादा से ज्यादा मेहनत करूंगा। तैयार करना आपका काम है, मैटर मैं आप तक पहुंचाऊंगा, आप अपनी तैयारी को निरंतर जारी रखो। इसका आंसर होगा ए एक दो तीन चार, चारों ही बातें सही है, चारों ही बातों को नोट कर लेना अपनी नोटबुक में, अति महत्वपूर्ण है, कोई भी कथन क्वेश्चन बना सकता है।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस, निम्न में से असंगत है। ए दो अक्टूबर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, बी नौ जनवरी प्रवासी भारतीय दिवस, सी बारह जनवरी राष्ट्रीय युवा दिवस, डी तीस जनवरी शहीद दिवस। बताओ असंगत कौन सा है, क्योंकि अगर आपने दिवस भी देखे हो, वैसे महात्मा गांधी जी से संबंधित कई दिवस आते भी हैं। नोट करो साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज वाली प्रश्नोत्तरी कैसी है? ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो तो बताओ इसका आंसर क्या होगा साथियों। इसका आंसर होगा ए दो अक्टूबर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। नहीं ना जी ना, दो अक्टूबर को तो गांधी और शास्त्री जयंती आती है और अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। शिक्षा दिवस तो ग्यारह नवंबर को आता है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, महात्मा गांधी के उपनाम या उपाधियों में असंगत है। ए राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा, बी महात्मा रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा, सी अर्धनंगा फकीर चर्चिल ने कहा, डी मलंग बाबा नेहरू ने कहा। बताओ इसमें से असंगत कौन सा है साथियों। कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन, है ना, बड़े ही रोचक और महत्वपूर्ण, अति महत्वपूर्ण कहे जा सकते हैं आज वाले क्वेश्चन। तैयार कर लेना पचास। इसका आंसर होगा डी मलंग बाबा नेहरू ने कहा। नहीं, मलंग बाबा अब्दुल गफ्फार खान ने कहा था, जबकि नेहरू ने इनको बापू कहा था। क्वेश्चन नंबर चालीस, गांधी जी से संबंधित सत्य कथन नहीं है। ए इनका जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को काठियावाड़ रियासत के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ। बी इनके चार पुत्र थे, हीरालाल, मणिलाल, रामदास, देवदास, जबकि जमनालाल बजाज को पांचवा पुत्र कहा जाता है। सी गांधी जी ने उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया और इसमें नारा दिया करो या मरो। डी गांधी जी के प्रमुख समाचार पत्र यंग इंडिया, नवजीवन, हरिजन, इंडियन ओपिनियन आदि थी। बताओ इसमें से सत्य कथन नहीं है, एक गलत है साथियों, बताओ कौन सा है वो। इसका सही आंसर होगा सी गांधी जी ने उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया और इसमें नारा दिया करो या मरो का। हाँ, नारा तो दिया था, नहीं भारत छोड़ो आंदोलन एक नेतृत्व विहीन आंदोलन था प्यारे विद्यार्थियों। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्न घटनाओं का सही कार्यक्रम है। ए चंपारण किसान आंदोलन, दो नंबर अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन, तीन खेड़ा किसान आंदोलन, चार नंबर रोलट एक्ट, पांच नंबर जलियांवाला बाग हत्याकांड। बताओ इनका सही कालक्रम क्या है? कालक्रम बताना है साथियों। एक दो तीन चार पांच, बी में एक तीन दो चार पांच, सी में एक तीन दो पांच चार, डी में एक दो तीन चार पांच। बताओ साथियों। और याद रखना अगला भारतीय राज्य व्यवस्था का टेस्ट राज्य सरकार में से होगा, राज्य न्यायपालिका, उच्च न्यायालय राज्यों का। इसका आंसर होगा एक दो तीन चार पाँच, ये सही क्रम होगा कालक्रम के अनुसार। गौर कर लेना साथियों, जो ईयर है ना उसके अनुसार बताए गए हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर बयालीस, जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित एक सत्य कथन है। ये ये घटना तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को बैसाखी के दिन हुई।
बी, इस सभा को महात्मा गांधी संबोधित कर रही थी। सी, इस सभा में बिना पूर्व सूचना के लॉर्ड माउंटबेटन ने गोलियां चलवा दी। डी, इसकी जांच के लिए कांग्रेस ने हंटर कमेटी का गठन किया। बताओ साथियों, जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित एक सत्य कथन कौन सा है इनमें से? कैसे लग रहे हैं आज वाले क्वेश्चन, है ना बड़े ही रोचक और महत्वपूर्ण। आपका मूल्यांकन हो रहा होगा, ये तो नहीं है ना कि हमारा फालतू में ही टाइम जा रहा है, टाइम वेस्ट हो रहा है, ऐसा तो नहीं है ना साथियों, बता दो। इसका आंसर होगा ये, यह घटना तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को बैसाखी के दिन हुई थी और सभी बातें गलत है, नोट कर लेना साथियों। हंसराज संबोधित कर रहा था, जनरल डायर था और हंटर कमेटी ब्रिटिश सरकार ने बनाई थी, नोट करना इस बात को। क्वेश्चन नंबर तिरालीस, निम्न कथनों में से गलत कथन है। ए, राष्ट्रीय आंदोलन में हड़ताल शब्द का प्रयोग पहली बार रोलट एक्ट के विरोध में उन्नीस सौ उन्नीस के समय हुआ। बी, बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चौरा चौरी कांड हुआ उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में देवरिया गांव में। सी, दिल्ली में चौबीस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को खिलाफत कमेटी के सम्मेलन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की। डी, उन्नीस सौ चौबीस में गांधी जी ने पहली व अंतिम बार एकमात्र बेलगांव कर्नाटक कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की। बताओ एक कथन गलत है इसमें, वो कौन सा है बताओ साथियों, अति महत्वपूर्ण है, नोट करो इनको। इसका आंसर होगा बी, बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चौरा चौरी कांड हुआ उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले के देवरिया गांव में। नहीं, ये घटना पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को हुई थी, केवल डेट चेंज कर लेना साथियों, अति महत्वपूर्ण है और तीनों बातें एकदम सही है, वो भी नोट करना। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, निम्न महत्वपूर्ण घटनाओं की तिथि में असंगत है। ए, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस काकोरी कांड। बी, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस केंद्रीय विधानमंडल पर बम फेंका। सी, तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस साइमन कमीशन मुंबई पहुंचा। डी, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ तीस चंद्रशेखर आजाद ने अपने आप को इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में गोली मारी। बताओ असंगत कौन सा है, अति महत्वपूर्ण है, एक गलत है तीन सही है। साथियों ऐसे क्वेश्चनों पे गौर करो क्योंकि कंपटीशन में किसी भी प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है, क्वेश्चन बनाने वाला बहुत बुरा होता है, ये तो आपको पता है। इसका आंसर है डी, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ तीस चंद्रशेखर आजाद ने अपने आप को इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में गोली मारी। नहीं, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस की घटना है ये, तीस की नहीं है, नोट करना। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, गांधी जी ने सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ चालीस को व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया पवनार आश्रम महाराष्ट्र से। इसके प्रथम सत्याग्रही कौन थे? A Brahmadatta, B Acharya Vinoba Bhave, C Pandit Jawaharlal Nehru, D Sardar Vallabh Bhai Patel. बताओ साथियों, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन कैसे लग रही है आज वाली प्रश्नोत्तरी, है ना अति महत्वपूर्ण। भारतीय राजव्यवस्था और भारत का इतिहास, जो कि हमने टेस्ट सीरीज शुरू करके प्रश्नोत्तरी। इसका आंसर होगा बी आचार्य विनोबा भावे, दूसरे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और तीसरे थे ब्रह्मदत्त। तीनों को नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है साथियों।
क्वेश्चन नंबर छियालीस, भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित सत्य कथन है। ए चौदह जुलाई उन्नीस सौ बयालीस को वर्धा में कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में इस आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया। बी ये आंदोलन भारत का सबसे बड़ा राजनीतिक आंदोलन जो बिना नेतृत्व के चलने वाला आंदोलन था। सी ब्रिटिश सरकार ने ऑपरेशन जीरो ओवर चलाया तथा भारत छोड़ो आंदोलन के 9 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को शुरू होते ही बड़े नेताओं को गिरफ्तार किया गया। डी उपरोक्त सभी कथन सत्य है। बताओ साथियों, भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित सत्य कथन है। पढ़ो चारों लाइनों को और बताओ इनमें से सत्य कथन कौन सा है। अति महत्वपूर्ण है आज वाली प्रश्नोत्तरी। बता दो साथियों, प्यारे विद्यार्थियों, कैसी लग रही है? याद रखना, अगर मान ली तो हार है और ठान ली तो जीत है, और हमें इस बार जीतना है। माता रानी हमारी इच्छा पूरी करे। इसका आंसर होगा डी उपरोक्त सभी कथन सत्य है। नोट कर लो, अति महत्वपूर्ण है। ऊपर वाले तीनों कथन बहुत ही महत्वपूर्ण है, कोई भी क्वेश्चन बन सकता है साथियों। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्न में से असंगत है। ए 22 मार्च उन्नीस सौ बयालीस क्रिप्स मिशन भारत पहुंचा। बी 14 जून उन्नीस सौ चौवालीस को वायसराय लॉर्ड वेवेल ने वेवेल योजना प्रस्तुत की। सी 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस को कैबिनेट मिशन भारत आया दिल्ली। डी 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस एटली की घोषणा। बताओ इनमें से असंगत कौन सा है। राष्ट्रीय आंदोलन में तिथियां तो जरूर तैयार करनी होगी साथियों, अति महत्वपूर्ण है। इसका मैंने एक अलग से भी वीडियो बना रखा है, राष्ट्रीय आंदोलन की महत्वपूर्ण तिथियां। जो राजस्थान पुलिस की तैयारी करें वो विद्यार्थी तो जरूर इसको तैयार करके जाना, इसमें से क्वेश्चन आएगा साथियों, अति महत्वपूर्ण है। इसका आंसर होगा बी चौदह जून उन्नीस सौ चौवालीस को वायसराय लॉर्ड वेवेल ने वेवेल योजना प्रस्तुत की। नहीं ना जी ना, चौदह जून उन्नीस सौ पैंतालीस को की थी, याद रखना, चौवालीस नहीं होगा, यही तो कंफ्यूज हो जाता है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत छोड़ो आंदोलन के विषय में असत्य है? ए जेल में रहते हुए गांधी जी ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया। बी अनेक जिलों में स्वतंत्र सरकारों की घोषणा की गई। सी कांग्रेस के समाजवादी दल के सदस्यों ने भूमिगत प्रतिरोध जारी रखा। डी ये क्रिप्स इंडिया मिशन की असफलता के बाद आरंभ किया गया था। बताओ साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत छोड़ो आंदोलन के विषय में असत्य है, गलत है, वो बताना है साथियों। इन चारों में से एक बात गलत है और तीन सही है। तीन सही है ना, उन पर भी गौर करना। मैंने कहा ना, ऑप्शनों को कट करना भी सीखो, उत्तरों के स्पष्टीकरण को तो जरूर नोट करो, बहुत बार उनमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उस समय याद करोगे होशियार जी सर को क्या ये तो बताया था। इसका आंसर होगा ए जेल में रहते हुए गांधी जी ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया। नहीं, ये आंदोलन एक नेतृत्वविहीन आंदोलन था। याद रखना, भारत छोड़ो आंदोलन के बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया।
क्वेश्चन नंबर उनचास, जब भारत आजाद हुआ चौदह पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, उस समय गांधी जी कहाँ पर थे? ए साबरमती आश्रम अहमदाबाद में, बी लाल किले में दिल्ली में, सी नोआखली गांव कोलकाता बंगाल में, डी पोरबंदर गांव काठियावाड़ गुजरात में। बताओ साथियों, जब भारत आजाद हुआ, जब भारत अपनी आज़ादी स्वतंत्रता का जश्न मना रहा था, पार्टी सार्टी बना रहा था, उस समय गांधी जी कहाँ थे? बता दो। या तो साबरमती आश्रम में अपनी साधना कर रहे थे, या लाल किले के अंदर पार्टी सार्टी मना रहे थे, या कोलकाता बंगाल में बैठे थे, या पोरबंदर अपने गांव पैतृक गांव में बैठे थे। बताओ साथियों, इसका आंसर क्या होगा? उनचास नंबर क्वेश्चन है। इसके बाद में एक क्वेश्चन और रहा है। इसका सही आंसर होगा सी नोआखली गांव कोलकाता बंगाल में। आज़ादी के समय गांधी जी बंगाल कोलकाता में नोआखली नामक स्थान पर सांप्रदायिक सद्भावना का प्रयास कर रहे थे कि हिंसा न हो जाए, तब वहां बैठे थे, याद करना। क्वेश्चन नंबर पचास, गांधी जी की दांडी मार्च या दांडी यात्रा से संबंधित कथनों में सत्य कथन है। ये बारह मार्च एक नंबर बारह मार्च उन्नीस तीस को गांधी जी ने दांडी मार्च ऐतिहासिक नमक सत्याग्रह की शुरुआत की। दो नंबर गांधी जी ने साबरमती आश्रम से अपने अठहत्तर अनुयायियों के साथ दांडी मार्च किया। तीन नंबर ये तीन सौ पिचासी किलोमीटर या दो सौ इकतालीस मील की यात्रा चौबीस दिन चली। पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस को दांडी पहुंच नौसारी। इस यात्रा में राम धुन का गायन पहली बार हुआ और गांधी जी ने नमक कानून तोड़कर अपने हाथों में नमक बनाया था। पांच सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी की दांडी यात्रा को नेपोलियन के पेरिस मार्च और मुसोलिनी के रोम मार्च के समान बताया था। अब बताओ आंसर क्या होगा साथियों? इसका सही आंसर होगा डी, एक दो तीन चार पाँच, पांचों ही बातें सही है। इसे नोट कर लेना। मेरा एक ही उद्देश्य आप तक ज़्यादा से ज़्यादा मैटर पहुंचाना साथियों। ये पांचों बातें नोट कर लेना, नोटबुक में कोई भी क्वेश्चन बन करके आ सकता है, अति महत्वपूर्ण है। ये आपके सामने साथियों नोट्स जो कि गांधी जी का जीवन परिचय, आप इनके स्क्रीनशॉट लेकर के इन्हें तैयार कर सकते हो। अति महत्वपूर्ण टॉपिक है भारत का राष्ट्रीय आंदोलन तृतीय चरण उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस, जिसे गांधी युग के नाम से जाना जाता है। ये आपके सामने कुछ नोट्स के पेज है, इनका स्क्रीनशॉट लेकर के आप इन्हें तैयार कर सकते हो। अति महत्वपूर्ण है, आगामी कंपटीशन में इनमें से क्वेश्चन आने की पूरी संभावना है। महत्वपूर्ण घटना, तिथियां, महत्वपूर्ण बातें दी गई है इसके अंदर साथियों, नोट कर लेना, अति महत्वपूर्ण है। आया कुछ समय आज वाली प्रश्नोत्तरी कैसी लगी साथियों जरूर बताना, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे हम बात करेंगे राजस्थान का इतिहास। मेरे प्यारे विद्यार्थी और प्यारे दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। आपने अपना कीमती समय निकालकर ये वीडियो देखा, उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार और बहुत धन्यवाद। आज वाले क्वेश्चन कैसे लगे जी? अगला भारतीय राजव्यवस्था टेस्ट नंबर 11 26 अक्टूबर 2020 सोमवार, राज्य न्यायपालिका राज्य के उच्च न्यायालय का होगा। आपके कितने प्रश्नों के उत्तर सही हुए कमेंट बॉक्स में जरूर बताना साथियों, अति महत्वपूर्ण है। और अगला हमारा इतिहास टेस्ट टॉपिक होगा, राजस्थान का इतिहास शुरू करने जा रहे हैं साथियों। और पहला ही टॉपिक है राजस्थान का एकीकरण। 28 अक्टूबर 2020 बुधवार सुबह दस बजे तैयार रहना। और जैसे ही भारतीय राजव्यवस्था के हो जाएंगे तो हम भूगोल शुरू करेंगे, ज्योग्राफी। ऐसे ही अपना स्नेह सहयोग प्यार बनाए रखिए साथियों, हंसते रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। इसी के साथ आपका धन्यवाद।